चलिए बेटा, next is X-rays. X-rays वैसे देखें तो Modern physics वन का ही पार्ट है। ऑफ कोर्स अपने बेटे शीट के अंदर भी इसके सवाल जो है Modern physics वन की शीट के अंदर है। एच सी वी के अंदर ये एक अलग से चैप्टर दे रखा है, चैप्टर नंबर फोर्टी फोर। आप इसे Modern physics वन का ही पार्ट मान सकते हो ऑब्वियसली। एंड uh, बहुत ही आसान है, बहुत ही ट्रिवियल सा है, बट फिर भी इसके सवाल आई I T में, जेईई मेन में पूछते रहते हैं। और मोर और लेस जो कुछ हम पढ़ते हैं, जो कुछ हम बोर्ड पर लिखते हैं या फिर जो सवाल हम लोग करते हैं, मोर और लेस वैसे ही सवाल जेईई मेन में भी पूछे गए और वैसे ही सवाल आई I T advance के अंदर भी पूछे गए हैं। सो रिलेटिवली आसान टॉपिक है, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट इसके अंदर नहीं है, सिर्फ इक्का दुक्का कॉन्सेप्ट है और उन्हीं को बार बार लगातार आई I T और जेईई मेन में पूछते रहते हैं। तो आप ऐसा मान के चल सकते हो कि पढ़ने में टाइम कम से कम लगेगा और बड़ी आसानी से नंबर भी आ सकते हैं। तो चलिए मुद्दे पे आते हैं। जैसा कि आपको हल्का फुल्का पता भी है कि X-rays are highly highly energetic electromagnetic radiations. Highly energetic मतलब बेटा जिनकी फ्रीक्वेंसी काफ़ी ज़्यादा हो, वेवलेंथ काफ़ी कम हो, उन उस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को हम एक्सरेज कहते हैं। एक लाइन लिखिएगा बेटा, X-rays are highly energetic electromagnetic waves are highly energetic electromagnetic waves, of course having large frequency, small wavelength and high penetration capacity. Penetrate करने की अच्छी कैपेसिटी होती है बेटा किसकी, एक्सरेज की। विजिबल लाइट के मुकाबले हमारी एक्सरेज जो हैं वो बेटर तरीके से किसी सरफेस को पेनिट्रेट कर पाती हैं। मैं एक बार आपको फिर से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का पूरा का पूरा स्पेक्ट्रम दिखाता हूं, हालांकि कई बार बना चुके हैं हम उसे, बट चलिए फिर से देख सकते हो आप। सबसे ज्यादा वेवलेंथ का आपके पास radio wave, then microwave, then infrared, then of course light या विजिबल इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जैसा बोलना चाहो, उसके बाद आपका अल्ट्रावायलेट, फिर आपके पास एक्सरेज, और सबसे आखिर में सबसे ज्यादा एनर्जेटिक आपके गामा रेज।
सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक आपके गामा रेज। एक्सरेज जो हैं, अच्छा हाँ, जैसे जैसे इधर जाओगे वैसे वैसे लगातार फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी। सबसे ज़्यादा जो फ्रीक्वेंसी होगी वो गामा रेज की होगी। जैसे जैसे आगे जाओगे वैसे वैसे लगातार ऑफ कोर्स वेवलेंथ घटेगी। तो एक्सरे जो है वो ज़्यादा फ्रीक्वेंसी कम वेवलेंथ वाले रीजन में है ऑफ कोर्स, और जैसे जैसे आगे जाओगे ऑफ कोर्स बेटा एनर्जी भी किसी फोटोन की बढ़ेगी, because we know that कि फोटोन की energy is h into F या फिर H C by lambda. Frequency ज़्यादा तो एनर्जी ज़्यादा, लैम्डा कम से कम तो एनर्जी ज़्यादा से ज़्यादा। और जैसे जैसे आगे जाओगे वैसे वैसे आपकी किसी भी सरफेस को पेनिट्रेट करने की जो कैपेसिटी होगी वो भी ज़्यादा होगी। तो of course X-rays has more penetration capacity as compare to ultraviolet या फिर लाइट या फिर इंफ्रारेड या माइक्रोवेव या फिर radio wave. Gamma rays are even more having more capacity to penetrate any surface, क्योंकि उनके फोटॉन्स तो और भी ज़्यादा एनर्जेटिक होते हैं। अच्छा एक बात और बेटा, आ, जैसे जैसे हम आगे जा रहे हैं, जैसे जैसे हम लाइट से अल्ट्रावायलेट, अल्ट्रावायलेट से एक्सरे और एक्सरे से गामा रे जा रहे हैं, तो फोटॉन्स की एनर्जी ज़्यादा है। फोटॉन्स की एनर्जी अगर ज़्यादा है तो किसी सरफेस को पेनिट्रेट करने की क्षमता ज़्यादा है। तो ऑफ कोर्स वो जो फोटॉन्स हैं वो स्किन पर या आई पर अगर गिरेंगे तो वो आ, हमारी स्किन को और आईज को ज़्यादा हार्म भी पहुंचा सकते हैं। तो आप ऐसा कह सकते हो कि X-rays are more harmful as compare to visible light. X-rays are more harmful for our skin और eyes as compare to our light of course. तो आप कह सकते हो कि जो आपके फोटॉन्स हैं, जो जितने ज़्यादा एनर्जेटिक फोटॉन्स होंगे वो हमारी स्किन के लिए, हमारी आइज़ के लिए उतने ज़्यादा हार्मफुल होंगे। तो जैसे जैसे बेटा आप आगे जाओगे, आप ये भी कह सकते हो कि ये सारे के सारे जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस हैं ये हमारे स्किन के लिए और आइज़ के लिए उतनी ही ज़्यादा हार्मफुल होंगे। ठीक है बच्चों, फिर भी आप सोच रहे होंगे सर कभी कभी बीमार पड़ते हैं तो है ना एक्सरे कराना पड़ता है, फेफड़ों का एक्सरे कराना पड़ता है। बचपन में कई बार हम सिक्के निकल जाया करते थे तो सिक्का सिक्का कहाँ तक पहुँचा है वो पता करने के लिए एक्सरे कराते थे। तो सर फिर वो एक्सरे क्यों कराते हैं? भाई वो एक्सरे कराना तो मजबूरी थी, ऐसा तो है नहीं कि हम कोई फ़ोटो लेने गए थे कि चलो इस बार फ़ोटो नहीं लेंगे इस बार एक्सरे लेंगे, ऐसा था नहीं, कोई शौक से तो लिया नहीं था, वो तो मजबूरी थी एक्सरे लेना। तो अदरवाइज वो एक्सरे अगर हमारी बॉडी स्किन पर अगर गिरते हैं तो हमारी बॉडी स्किन को हल्का फुल्का डैमेज तो कर ही सकते हैं, क्योंकि these are very highly energetic photons. तो ठीक है, एक्सरे के बड़ा अपने नुकसान तो हैं ही, कुछ अपने ऑफ कोर्स फ़ायदे हैं कि वो स्किन को पेनिट्रेट कर सकते हैं। अगर स्किन को पेनिट्रेट कर सकते हैं तो ऑफ कोर्स हमारी स्किन के अंदर जो बोन्स वगैरह उनकी स्ट्रक्चर का बेटर आइडिया दे सकते हैं। हमारी बॉडी फ्लैश के अंदर अगर मान लीजिए कोई सिक्का है या फिर कोई और चीज़ें हैं तो उनके बारे में एग्जैक्ट पोजीशंस वो बता सकते हैं। तो एक्सरे जो कराना है, अगर हम एक्सरे कराते हैं तो एक्सरे की रेडिएशन हमारी स्किन पर, हमारी आइज़ पर गिरती है तो हमें हल्का फुल्का नुकसान पहुंचाती है, इसलिए हम कभी भी शौक से एक्सरे नहीं कराते हैं, ऑफ कोर्स मजबूरी में ही कराते हैं। ठीक है, आगे चलें, मैं एक बात और कहूंगा कि जो एक्सरेज हैं उनकी वेवलेंथ आप रफली कह सकते हो, रफली कह सकते हो कि पॉइंट वन एंगस्ट्रॉम से लेकर हंड्रेड एंगस्ट्रॉम के बीच में, और पॉइंट वन भी नहीं बेटा, पॉइंट वन से कम को भी आप कंसिडर कर सकते हो, तो पॉइंट जीरो वन एंगस्ट्रॉम से लेकर हंड्रेड एंगस्ट्रॉम के बीच की जो वेवलेंथ है उसको आप एक्सरे कंसिडर कर सकते हो। ये जो मैंने वेवलेंथ लिखी है ये पत्थर की लकीर नहीं है, हो सकता है बेटा किसी बुक में पॉइंट वन एंगस्ट्रॉम से हंड्रेड एंगस्ट्रॉम दे रखा हो, या पॉइंट जीरो वन एंगस्ट्रॉम से लेकर टेन एंगस्ट्रॉम तक दे रखा हो, ठीक है, वो दिया हो सकता है, क्योंकि मैंने कहा ना बेटा ये जो ये मतलब बाउंड्रीज जो है ना उन पे हम एग्जैक्टली डिसाइड नहीं कर सकते कि ना कहाँ से गामा रे बोलना स्टार्ट करें, कहाँ पर एक्सरे बोलना स्टार्ट करें, कहाँ पर अल्ट्रावायलेट बोलना स्टार्ट करें, कहाँ पर एक्सरे बोलना स्टार्ट करें, ऐसे कोई बाउंड्री लाइन नहीं है। तो so these value values are very subjective, these are not that specific values, but रफली आप कह सकते हो कि अगर वेवलेंथ किसी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की वैक्यूम के अंदर अगर पॉइंट जीरो वन एंगस्ट्रॉम से लेकर अगर हंड्रेड एंगस्ट्रॉम तक है तो आप मोर और लेस बड़ा उसे एक्सरे मान सकते हो। तो एक छोटी सी लाइन और लिख सकते हो, बड़ा लिखिएगा, electromagnetic radiations having wavelength in the range of point zero one angstrom to hundred angstrom, of course बड़ा साथ ही लिखना है, in air or vacuum are termed as X-rays। बड़ा इनको हम X-rays कह सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने कह दिया बेटा, ये जो वैल्यूज़ हैं ये थोड़ी सब्जेक्टिव वैल्यूज़ हैं, इन पर झगड़े नहीं करने हैं, है ना, कि अच्छा ठीक है सर हंड्रेड एंगस्ट्रॉम तक है तो सर मैं एक्सरे मान लूँगा, और जैसे ही एक सौ एक एंगस्ट्रॉम होगा मैं उसको अल्ट्रावायलेट मान लूँगा। नहीं नहीं बेटा, ऐसे कोई बाउंड्री नहीं है, ठीक है, ऐसे कोई बाउंड्री है नहीं, ऐसे कोई क्लियर बाउंड्री नहीं है, हाँ। इसलिए जो मैंने वैल्यूज़ लिखी है ये हो सकता है बेटा आप किसी बुक में देखो थोड़ी बहुत डिफरेंट भी हो सकते हैं, तो ठीक है, वो तुम थोड़ा इग्नोर कर देना उस गलती को, ठीक है। आगे चलते चलिए बेटा आगे चलते हैं। नेक्स्ट is x ray दो तरह के होंगे बेटा, है ना। एक्सरे की जो एनर्जी या फिर बेटा जो वेवलेंथ है उसके बेसिस पर हम इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। One is soft X-ray, another one is hard x-ray. Soft x-ray जो है उनकी बड़ा जो वेवलेंथ होगी वो हायर साइड में होगी, मतलब ज़्यादा लैम्डा होगा। दस एंगस्ट्रॉम से ज़्यादा अगर वेवलेंथ हो तो आप उसे सॉफ्ट x-ray कह सकते हो। लैम्डा अगर ज़्यादा है तो ऑफ कोर्स soft x-ray के पास बड़ा एनर्जी कम है, एनर्जी कम है तो ऑफ कोर्स बड़ा लो पेनिट्रेशन है, किसी भी सरफेस को पेनिट्रेट करने की या पार करने की जो कैपेसिटी है वो कम है। इसी तरह से जो हार्ड x-ray है उसकी जो वेवलेंथ होगी बड़ा वो आप मान के चल सकते हो कि एक एंगस्ट्रॉम से कम। सर तो दस एंगस्ट्रॉम से लेके एक एंगस्ट्रॉम के बीच जो एक्सरेज है उनको क्या बोलोगे, हार्ड बोलोगे या सॉफ्ट बोलोगे? उसमें भी बड़ा कोई ऐसे डिमार्केशन नहीं है कि इससे कम वाले को है ना हार्ड बोलना है, इससे ज़्यादा वाले को सॉफ्ट बोलना है, तो इसलिए कोई डिमार्केशन नहीं है, उनको कुछ मत बोलो, ठीक है, कोई इतना बड़ा फर्क नहीं पड़ता। कुल मिलाकर कहने का अर्थ है कि लैम्डा ज़्यादा वालों को सॉफ्ट x-ray, लैम्डा कम वालों को हार्ड x-ray. लैम्डा कम है तो ऑफकोर्स हार्ड x-ray जो होंगे ये आपके हाईली एनर्जेटिक होंगे, और ये अगर हाईली एनर्जेटिक होंगे तो ऑफकोर्स इनकी पेनिट्रेट करने की क्षमता वो ज़्यादा होगी। These are highly penetrating, these are highly penetrative, ये बड़ा पेनिट्रेट करने की क्षमता थोड़ी सी ज़्यादा रखते हैं। इसलिए अक्सर एयरपोर्ट सिक्योरिटी वगैरह पे या फिर बड़ा अपने रेलवे स्टेशन सिक्योरिटी पे जो सामान बड़ा हम कन्वेयर बेल्ट पे डालते हैं तो उस पर ऊपर से जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस दे रखी होती है वो मोस्टली कौन सी होती है, एक्सरेज होती है, वो भी हार्ड x-ray. तो वो हार्ड x-ray क्या करती है कि हमारे बैग का जो कवर होता है उसको भी क्रॉस कर जाती है, उसको क्रॉस कर जाती है, नीचे नीचे एक फोटोग्राफिक प्लेट लगी रहती है तो उस पर वो बड़े आराम से इम्प्रिंट्स बना सकती है और बता सकती है कि अंदर बैग के अंदर क्या सामान पड़ा, उसका एक बेसिक बेसिक आइडिया लगा सकती है। तो मोस्टली बड़ा इसका जो पर्पज़ है वो सिक्योरिटी पर्पज़ वगैरह में काफ़ी जगह यूज़ करते हैं, किसको, हार्ड x-ray को। तो हार्ड x-ray और सॉफ्ट x-ray में आपको सिर्फ इतना सा याद रखना है कि hard X-ray are highly energetic lower wavelength and soft X-rays are of course higher wavelength and less energetic of the all X-rays, ठीक है, ऐसे आप रफली याद कर सकते हो। चलिए बच्चों, नेक्स्ट is Bremsstrahlung effect. नाम थोड़ा अजीब है because German name है, uh, इसका एक मीनिंग भी है। जो ब्रेम्स है उसका मतलब है टू ब्रेक, बड़ा ब्रेक लगाने वाला ब्रेक, एक तरह से कह सकते हैं to stop, and Strahlung means radiation.
मतलब किसी चीज को रोकने के कारण रेडिएशन निकल रही है। ये इसका एक तरह से लिटरल मीनिंग है ब्रेमस्ट्रोलन का। ब्रेमस्ट्रोलन जर्मन नेम है, दो पार्ट्स हैं, ब्रेम्स, वैसे ब्रेमसन एग्जैक्टली नाम है, और दूसरा है Strahlung. Strahlung means radiation and Bremsen means to break और टू स्टॉप। क्या इफेक्ट है सुनेगा इस बात को। हम क्या करेंगे कि कुछ हाईली एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन्स लेंगे, हाईली एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन्स लेंगे जिनके पास अच्छी खासी काइनेटिक एनर्जी होगी, और ये जो काइनेटिक एनर्जी होगी ये in the order of kilo electronvolt के ऑर्डर में होगी। ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे ये जाएंगे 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 और किसी मेटल से टकराएंगे। ये बेटा कोई ना कोई मेटल है, जिस मेटल से टकराएंगे उस मेटल को हम नाम दे रहे हैं target metal, target metal. Fair enough. तो जैसे ही इलेक्ट्रॉन जाएगा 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 और ये हाईली एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन जैसे ही इस टारगेट मेटल से टकराएगा, तो ये जो टारगेट मेटल का न्यूक्लियस है, ये मैंने न्यूक्लियस बनाया है ऐसे पॉजिटिवली चार्ज्ड, ये न्यूक्लियस किसका है? इस टारगेट मेटल के अंदर खूब सारे एटम्स होंगे, उन एटम्स में ऑफकोर्स खूब सारे न्यूक्लियस होंगे। This is nucleus of target metal. तो जैसे ही ये हाईली एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन इस न्यूक्लियस के पास से गुजरेगा, तो इस इलेक्ट्रॉन के पास बड़ा मान लेते हैं कि शुरुआत में कुछ ना कुछ एनर्जी थी, let's say E I. Of course ये जो न्यूक्लियस होगा ये इस पर इलेक्ट्रॉन पर फोर्स लगाएगा, और इस इलेक्ट्रॉन पर अगर फोर्स लगाएगा तो ऑफ कोर्स इसकी स्पीड को चेंज करेगा, और अगर इसकी स्पीड को चेंज करेगा तो इसकी एनर्जी को चेंज करेगा। और इस फोर्स के कारण इस इलेक्ट्रॉन की स्पीड चेंज होगी, और स्पीड चेंज होने के कारण इस इलेक्ट्रॉन की बेटा मान लेते हैं कभी ना कभी स्पीड चेंज होकर लेट से हो गई है we to. पहले स्पीड थी बेटा we one, बाद में स्पीड हो गई है we to. शुरुआत में इसके पास एनर्जी थी ई आई, बेटा बाद में इसके पास एनर्जी हो गई है ई एफ। तो इस न्यूक्लियस ने एक तरह से इस चार्ज पार्टिकल जो बिल्कुल यूं सीधा जा रहा था, एक तरह से उसको रोक लिया, उसको एक तरह से स्टॉप कर लिया, उसकी वेलोसिटी को चेंज कर लिया। और अगर वेलोसिटी को अगर चेंज कर लिया तो हम जानते हैं कि ये जो एक्सेलरेटेड इलेक्ट्रॉन है ये अपने अंदर से कुछ ना कुछ रेडिएशन निकालेगा, और जो रेडिएशन निकालेगा उसकी जो एनर्जी होगी, उस रेडिएशन की जो एनर्जी होगी that will be H C by lambda. लिखना चाहो एच सी बाय लैम्डा लिख लो या फिर एच एफ लिख लो, and it will be of course initial energy of the electron minus final energy of the electron.
तो इस न्यूक्लियस के अट्रैक्टिव फोर्स के कारण इस इलेक्ट्रॉन के पास कोई ना कोई एक तरह का एक एक्सेलरेशन आएगा, जिसके कारण इसकी स्पीड चेंज होगी, इसकी काइनेटिक एनर्जी चेंज होगी, और एक तरह से हमने इस इलेक्ट्रॉन को थोड़ा सा रोका है, थोड़ा सा स्टॉप किया है। तो जो भी काइनेटिक एनर्जी का लॉस होगा, वो काइनेटिक एनर्जी का जो लॉस होगा वो एक फोटोन के फॉर्म में होगा, और जो फोटोन के फॉर्म में होगा उस फोटोन के पास भी जो एनर्जी होगी वो किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में होगी। The reason is कि आपके इस इलेक्ट्रॉन के पास, ये जो आपने इलेक्ट्रॉन भेजा था, जो बम्बार्ड किया था, उस इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है। अगर उसके पास एनर्जी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है तो जो एनर्जी लॉस्ट है वो भी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है, और ये जो किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के एनर्जी सॉरी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में एनर्जी लॉस्ट है, ये फोटोन के फॉर्म में बाहर निकलेगी। फोटोन के फॉर्म में अगर फोटोन के फॉर्म में जो एनर्जी बाहर निकल रही है, उस फोटोन के पास अगर एनर्जी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है तो उसका जो लैम्डा होगा, उसकी जो वेवलेंथ होगी वो एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में होगी, और जिसका लैम्डा एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में होता है, जिस फोटोन का लैम्डा एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में होता है, that radiation, that photon is obviously known as और can be said as a part of X-ray, कि वो एक्सरे का पार्ट है। तो कितना सिंपल सा फंडा है कि आपने कोई हाईली एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन फेंका, हाईली एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन जिसके पास एनर्जी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में हो, आपने इसे किसी टारगेट मेटल पे गिराया तो टारगेट मेटल के जो न्यूक्लियस थे उसके चारों, उसके आस पड़ोस से जब इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे तो न्यूक्लियस जो होगा उसके मोशन को हल्का सा एल्टर करेगा, हल्का सा चेंज करेगा और उसकी स्पीड को घटाने की कोशिश करेगा, उसकी काइनेटिक एनर्जी को घटाने की कोशिश करेगा। उस इलेक्ट्रॉन की जितनी एनर्जी घटेगी उतनी एनर्जी के फोटोन लगातार बड़ा निकलते रहेंगे। ऑफ कोर्स इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी अगर किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है तो एनर्जी लॉस्ट भी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में होगी। एनर्जी लॉस्ट अगर किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है तो जो फोटोन निकला है उसके पास एनर्जी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है, उसके पास एनर्जी अगर किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है तो उसके पास लैम्डा जो है वो एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में है, और अगर लैम्डा एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में है तो ऑब्वियस बात है कि इसको हम बड़ा क्या बोल सकते हैं, एक्सरे बोल सकते हैं। मोर स्पेसिफिकली हम इसे कंटिन्यूअस एक्सरे बोलते हैं बेटा। इस तरह से जो एक्सरे निकल रहा है उसको बेटा हम क्या नाम देते हैं, कंटिन्यूअस एक्सरे। ये कंटिन्यूअस एक्सरे नाम इसलिए भी पड़ा क्योंकि इसके अंदर ना बहुत सारे लैम्डा पॉसिबल होंगे, लगभग लगभग सारे लैम्डा पॉसिबल होंगे, बहुत सारे लैम्डा पॉसिबल होंगे। बहुत सारे लैम्डा इसलिए पॉसिबल होंगे क्योंकि तरह तरह की एनर्जी लॉस हो सकती है। अगर इसके पास बेटा मान लो कि शुरुआत के अंदर तीन सौ किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में एनर्जी थी, तो जीरो से लेकर तीन सौ किलो इलेक्ट्रोवोल्ट तक कितनी भी एनर्जी ये अपने अंदर से वेस्ट कर सकता है, और जितनी एनर्जी बेटा अपने अंदर से ये वेस्ट करेगा उतनी एनर्जी का फोटोन निकल जाएगा। तो जितने फोटोन निकल रहे होंगे उनके पास एनर्जी जो होगी वो जीरो से लेकर तीन सौ किलो इलेक्ट्रोवोल्ट तक वेरी करेगी। तो अलग अलग तरह के बहुत सारे फोटॉन्स निकलेंगे जिनकी energies are varying from zero to three hundred kilo electron volt. तो कंटिन्यूसली बहुत सारे लैम्डा पॉसिबल हैं, कंटिन्यूसली बहुत सारी फ्रीक्वेंसीज पॉसिबल हैं, कंटिन्यूसली बहुत सारी एनर्जीज ऑफ फोटॉन्स पॉसिबल है। इसलिए हमने इन सारे के सारे एक्सरेज का क्या नाम निकाल दिया, कंटिन्यूअस एक्सरेज।
सो uh, क्या लिखें बेटा, Bremsstrahlung Effect में आप कह सकते हो कि अगर कोई हाईली एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन किसी टारगेट मेटल पर अगर इंसिडेंट किया जाए तो टारगेट मेटल के जो न्यूक्लियस होंगे उसके साइड से जब वो इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो आपका जो न्यूक्लियस होगा वो उस इलेक्ट्रॉन को हल्का सा स्टॉप करेगा, रोकेगा, और उसकी जितनी काइनेटिक एनर्जी घटेगी उतनी एनर्जी का वो उसमें से फोटोन एमिट करा देगा। और ऑफ कोर्स हमारा जो इलेक्ट्रॉन बम्बार्ड हुआ है उसके पास अगर एनर्जी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है तो एनर्जी लॉस्ट भी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में, and that is of course the energy of the photon emitted. तो आप कह सकते हो Bremsstrahlung effect states that if highly energetic electrons are bombarded on a target metal, comma, then nucleus of target metal retards the motion of electron and any loss in kinetic energy of electron will emit photon, will emit photon. Of course the photon will be having the energy uh, equal to the energy difference या फिर energy lost, and this effect is known as your Bremsstrahlung effect. I hope you get the point. और इससे जितने फोटॉन्स निकल रहे हैं उनके पास कितनी एनर्जी होगी? आप बोलोगे सर कितनी एनर्जी होगी, तो इस बात पर डिपेंड करते हैं कि आपने कितनी एनर्जी का इलेक्ट्रॉन गिराया है। मान लो कि मैंने सौ किलो इलेक्ट्रोवोल्ट का फोटॉन गिराया है, सॉरी इलेक्ट्रॉन गिराया है, तो ये इलेक्ट्रॉन जब भी गिरेगा तो ये जीरो से लेकर हंड्रेड किलो इलेक्ट्रोवोल्ट तक कितनी भी एनर्जी लॉस कर सकता है, और जितनी एनर्जी लॉस करेगा उतनी एनर्जी का फोटोन निकल जाएगा। तो आप ऐसा कह सकते हो कि जितने भी फोटोन निकलेंगे उनके पास एनर्जी कहां से कहां तक वेरी करेगी, जीरो से लेकर हंड्रेड किलो इलेक्ट्रोवोल्ट तक। तो इसका मतलब आप कह सकते हो कि ना ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ एक फोटोन निकल रहे हैं, खूब सारे फोटोन निकल रहे हैं और उन फोटॉन्स की energy are varying from zero to hundred kilo electron volt. इसलिए ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ एक फोटोन निकल रहा है, बहुत सारे स्पेक्ट्रम ऑफ फोटॉन्स निकल रहे हैं और बहुत सारे निकल रहे हैं, कंटिन्यूअसली निकल रहे हैं जीरो से लेकर हंड्रेड किलो इलेक्ट्रोवोल्ट तक। इसलिए हमने जानबूझ के बड़ा यहाँ पर नाम क्या निकाल दिया है, कंटिन्यूअस एक्सरे। तो ये कंटिन्यूअस एक्सरे नाम बेटा किसने निकला है, तो ये कंटिन्यूअसली जीरो से लेकर हंड्रेड किलो इलेक्ट्रोवोल्ट तक सारे फोटॉन्स निकल रहे हैं, डिपेंडिंग ऑन की जो इलेक्ट्रॉन टकराया है टारगेट मेटल में उसने अपनी एनर्जी का कितना फ्रैक्शन जो है वो फोटोन की फॉर्म में बाहर निकाला है।
I hope you get the point. इस बात को हम आगे जाके और डिटेल में भी देखते हैं, पूरा पूरा इसका एक्सपेरिमेंटल सेटअप भी देखते हैं। आगे चलिए चलिए बच्चों, next is x ray tube या फिर Coolidge tube. एक्सरेज को मैन्युफैक्चर करने का ये प्रैक्टिकल तरीका है एंड सिंपली कहूँ तो ये बड़ा हमारा Bremsstrahlung Effect जो था उसका एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। हमने जो कुछ Bremsstrahlung Effect में पढ़ा मोर और लेस एक तरह से उसे का एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। तो आप कह सकते हो कि Coolidge tube is used to produce X-rays. और आप मुझसे पूछो कि सर ये कौन से कॉन्सेप्ट पर बेस्ड है, ऑफ कोर्स ये Bremsstrahlung Effect पर ही बेस्ड है। लिखना थोड़ा लिख सकते हो, it is based on Bremsstrahlung effect. क्या एक्सपेरिमेंटल सेटअप है, आराम से इत्मीनान से देखेगा, उसके क्या सवाल बन सकते हैं वो भी देखेंगे, बट एक्सपेरिमेंटल सेटअप हमारे लिए थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आराम से इत्मीनान से उसको देखिएगा। सबसे पहली बात, हमारे पास एक ट्रांसपेरेंट ट्यूब होनी चाहिए, उसके अंदर की जितनी एयर है वो सारे के सारे बेटा बाहर निकाल दीजिए। ट्यूब की शेप, साइज, ज्योमेट्री बेटा अलग अलग जगह अलग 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 तरीके से दे रखी होती है। आप ऐसे स्फेरिकल टाइप से भी यूज कर सकते हो, कई जगह बेटा ऐसे बना रखी होती है, कई जगह ऐसे बना रखी होती है, वो आपकी मर्जी है, कोई बहुत बड़ा टास्क नहीं, कैसे भी कर सकते हो। ये आपके पास एक ट्रांसपेरेंट ग्लास स्फेरिकल हो तो अच्छा है बेटा, ठीक, अंदर से होलो है, अंदर से खाली है, ठीक। लेफ्ट साइड के अंदर आपके पास इस तरह का अरेंजमेंट होगा, एक बैटरी होगी, बैटरी के अक्रॉस कुछ न कुछ ऑफ कोर्स बैटरी कुछ न कुछ वोल्टेज होगा, और यहाँ पर एक फिलामेंट लगा रखा होगा, सिंपली बड़ा एक फिलामेंट लगा रखा होगा। फिलामेंट का काम सिर्फ और सिर्फ ऑफ कोर्स गर्म होना है, ये लगातार बड़ा हीट होता रहेगा होता रहेगा होता रहेगा, वो लगातार बड़ा गर्म होता रहेगा। उसका काम थोड़ा सिर्फ और सिर्फ गर्म होना है, जैसे हीटर का होता ना बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे का वैसा कह सकते हो आप।
जैसा हीटर का होता है बड़ा वैसे। इस फिलामेंट के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसे आप एक बार के लिए वी एफ लिख सकते हो कि इसके अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो आपके पास वी एफ है। इस फिलामेंट के जस्ट सामने, बिल्कुल सामने ये आपके पास एक मेटल है। ये जो मेटल है ये बेसिकली सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये बेटा बेसिकली सोर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन है। इसमें से लगातार इलेक्ट्रॉन्स आपके निकलते रहेंगे, लगातार बेटा आपके इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो लगातार इसमें से एमिट होते रहेंगे। ये फिलामेंट लगातार इस मेटल को गर्म करेगा, गर्म करेगा, गर्म करेगा, और अगर गर्म करेगा तो इसमें से लगातार इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो लगातार निकलते रहेंगे। तो आप इस मेटल के लिए कह सकते हो कि basically it is source of electrons, but basically it is source of electrons. हाँ बच्चों, मैं क्या कर रहा था, ये फिलामेंट है, ये लगातार बड़ा इस मेटल को गर्म करेगा। मेटल को अगर गर्म करेगा तो हम जानते हैं कि बेटा मेटल को जैसे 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 गर्म करोगे उसमें से लगातार इलेक्ट्रॉन्स निकलते रहेंगे, निकलते रहेंगे, निकलते रहेंगे, निकलते रहेंगे। इस मेटल से बेटा आप एक वायर ले लीजिए और एक दूसरी बैटरी से और लगा दीजिए। जो दूसरी बैटरी है बेटा उसको मैं उसके साथ जो पोटेंशियल डिफरेंस है मैं उसे नाम दे रहा हूं accelerating voltage. उसे मैं लिखने के लिए वी ए बी लिख रहा हूं और पहले बोलते बेटा ये थाउजेंड्स ऑफ वोल्ट के ऑर्डर में होगा। ये मेटल से आपने इसको लोअर पोटेंशियल से जोड़ा है और इस तरफ बेटा आपका हायर पोटेंशियल आएगा। हायर पोटेंशियल कहाँ आएगा बताता हूं। अभी तक की कहानी क्लियर है। आपने एक फिलामेंट लिया, फिलामेंट बेटा बिल्कुल वैसे जैसे बेटा अपने हीटर नहीं होते, उन हीटर्स में बेटा ऐसे बहुत सारे फिलामेंट्स लगे रहते हैं। जैसे ही हीटर में से करंट जाता है हीटर लगातार गर्म होता रहता है, गर्म होता है, गर्म होता है। ये हीटर लगातार गर्म होता रहेगा, गर्म होता रहेगा, गर्म होता रहेगा और जो मेटल है ये इसको गर्म करेगा। जब मेटल को गर्म करेगा तो उसमें से लगातार इलेक्ट्रॉन्स निकलते रहेंगे, निकलते रहेंगे, निकलते रहेंगे। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं ये मेटल से निकल रहे हैं, तो मेटल काम सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन को प्रोवाइड कराना है कि इलेक्ट्रॉन्स निकलते रहे। अब क्या होगा, सामने हमारा एक टारगेट होगा, जो टारगेट होगा उसको बड़ा ऐसी शेप दोगे तो ज्यादा अच्छा है, ऐसी शेप दोगे, ऐसे थोड़ी टेढ़ी दोगे तो ज्यादा अच्छा है। जो टारगेट है बड़ा बिल्कुल सामने यहां कहीं होगा, ये टारगेट मेटल है आपका। टारगेट मेटल मतलब हम चाहते हैं कि ये इलेक्ट्रॉन्स जाके यहां से टकराएं। ये टारगेट मेटल जो है, मैं इसका नाम भी निकाल देता हूं कि it is our target metal. ये अक्सर अक्सर टंगस्टन का या मोलिब्डेनम का होता है। सर ऐसा टंगस्टन में या मोलिब्डेनम में क्या खास है कि उनका ही होता है? देखेंगे इस बात को कि क्या क्या हमें जरूरत पड़ेगी, ठीक है, उस बात को देखेंगे। सुनना बेटा, अब मैं क्या कर रहा हूं कि मैंने ये जो accelerating voltage है इसका लोअर पोटेंशियल लगा दिया मेटल पे और हायर पोटेंशियल लगा रहा हूं बेटा मैं यहां पे टारगेट मेटल पे लगा रहा हूं एक तरह से। तो this is at higher potential and of course this is at the lower potential. ये अगर हायर पोटेंशियल है और ये अगर लोअर पोटेंशियल है और पोटेंशियल डिफरेंस अगर वी ए है तो इलेक्ट्रिक फील्ड आएगी from higher potential to lower potential. Electric field will be like this. जो इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे आएगी वो ऑफ कोर्स ये जो इलेक्ट्रॉन जस्ट मेटल से निकले उनकी स्पीड को लगातार बढ़ाएगी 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 बढ़ाएगी। ये इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे भागे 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 इस टारगेट मेटल से टकराएंगे। जैसे ये इलेक्ट्रॉन टारगेट मेटल से टकराएंगे ये अपनी एनर्जी का एक हिस्सा लॉस करेंगे। और मैंने जानबूझ के क्या किया कि ये वाला पोटेंशियल डिफरेंस जो है ये थाउजेंड्स ऑफ वोल्ट के ऑर्डर में रखा। इस कारण से इलेक्ट्रिक फील्ड अच्छी खासी होगी, इस कारण से इलेक्ट्रॉन्स पर फोर्स अच्छा खासा होगा, इस कारण से इलेक्ट्रॉन्स जब यहां पर पहुंचेंगे तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी अच्छी खासी होगी, और अगर इलेक्ट्रॉन्स के पास काइनेटिक एनर्जी अगर अच्छी खासी होगी तो ये इलेक्ट्रॉन जब इस टारगेट मेटल से टकराएंगे तो उस टाइम पर वो एनर्जी लॉस भी अच्छी खासी करेंगे। और अगर अच्छी खासी एनर्जी लॉस करेंगे तो भाई Bremsstrahlung Effect वो सारे के सारे एनर्जी किस फॉर्म में लॉस करेंगे, फोटोन के फॉर्म में लॉस करेंगे। अगर एनर्जी आपकी बहुत ज्यादा होगी तो एनर्जी लॉस्ट भी बहुत ज्यादा होगी, और बहुत ज्यादा एनर्जी वाले जो फोटोन निकलेंगे उनको हम बेटा क्या कहते आए हैं, जो छोटी छोटी वेवलेंथ के जो फोटोन बाहर निकलते हैं उनको हम क्या कहते हैं, एक्सरेज कहते हैं। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जैसे टकराएंगे, टकराने पर कुछ ना कुछ एनर्जी लॉस होगी, जो एनर्जी लॉस होगी बेटा वो फोटोन के फॉर्म में बाहर निकलेगी, और जो फोटोन बाहर निकलेंगे बेटा उनमें से मोस्टली जो फोटोन्स होंगे उनके पास वेवलेंथ बेटा एंगस्ट्रॉम्स के ऑर्डर में होंगी, and those photons which are having wavelength order of angstrom are known as our X-rays. अब मेरी बात थोड़ा और गौर से सुनना। ऐसे अगर हाईली एनर्जेटिक, आपने यहां पर हायर पोटेंशियल, यहां पर लोअर पोटेंशियल, अच्छा खासा पोटेंशियल डिफरेंस है, अच्छी खासी इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड इलेक्ट्रॉन्स को खींच खींच के खींच खींच के खींच खींच के इधर लेके आ रही है, तो ये अच्छे खासी काइनेटिक एनर्जी से आते हुए इलेक्ट्रॉन अगर इस मेटल सरफेस से टकराएंगे तो मेटल को गर्म कर देंगे। मेटल को अगर गर्म कर देंगे तो ऐसा हो सकता है कि हमारा मेटल थोड़ी देर में पिघल जाए, और जैसे अगर हमारा मेटल पिघल गया तो ऑफकोर्स हमारा सारा का सारा जो Coolidge tube का अरेंजमेंट है तो खराब हो जाएगा। इसलिए सिर्फ और सिर्फ इसलिए हम इस बात का ध्यान रखेंगे कि हमारा जो टारगेट मेटल है इसका मेल्टिंग पॉइंट हाई हो।
इसका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो बेटा हाई हो कि ये इतनी आसानी से पिघले नहीं। इसी तरह से वो जो इलेक्ट्रॉन्स बार बार आ रहे हैं आ रहे हैं आ रहे हैं टकरा रहे हैं, टकराने के कारण लगातार हीट दे रहे हैं, and delta Q is equals to M S delta T, mass into specific heat into delta T. Delta T is change in temperature. Delta Q is equals to M into S को मैं सी भी कह सकता हूं, इससे आप नाम दे सकते हो heat capacity, C into delta T. ये हीट किसने दी? जो इलेक्ट्रॉन्स बार बार आ रहे हैं, टकरा रहे हैं, टकरा रहे हैं, वो लगातार हीट दिए जा रहे हैं। हीट अच्छी खासी होने के बावजूद मैं ये चाहता हूं कि हमारे टारगेट मेटल का टेम्परेचर बहुत ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए, बहुत ज्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। अरे भाई डेल्टा क्यू ज्यादा से ज्यादा होने के बावजूद डेल्टा टी मैं कम से कम चाहता हूं, तो मुझे ये सी तो ज्यादा से ज्यादा रखना पड़ेगा। तो मैं ऐसा मेटल यूज करूंगा जिसकी हीट कैपेसिटी ज्यादा से ज्यादा हो। तो आप कह सकते हो कि हमारा जो टारगेट मेटल है इसके पास हाई हीट कैपेसिटी, इसकी हीट कैपेसिटी जितनी ज्यादा हो उतनी अच्छी बात है। सी जितना ज्यादा होगा डेल्टा टी उतना कम होगा, डेल्टा टी जितना कम होगा हमारे इस टारगेट मेटल का टेम्परेचर कम बढ़ेगा। अगर कम बढ़ेगा तो उसके पिघलने के चांस कम हो गए, अगर पिघलने के चांस कम हो गए तो हमारा x ray of course better तरीके से काम कर पाएगा। अभी तक की बात समझ में आ गई? अभी तक की बात समझ में आ गई? अभी तो बड़ा कैलकुलेशन तो बाद की बात है, अभी तो हम सिर्फ और सिर्फ इस एक्सपेरिमेंटल सेटअप को देख रहे हैं। ये जो आपने स्फेरिकल बड़ा ग्लास रखा है, इसके अंदर जितने भी एयर के पार्टिकल्स हैं सबको बाहर निकाल लो, अंदर वैक्यूम क्रिएट कर दो। जितना अच्छा वैक्यूम क्रिएट कर पाओ उतना बढ़िया। सर ऐसा क्यों? बेटा ये हाईली एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन्स अगर आएंगे और अगर बीच में अगर एयर पार्टिकल्स होंगे तो उन एयर पार्टिकल्स को आयनाइज कर देंगे, और आयनाइज अगर कर देंगे तो ऑफकोर्स हमारे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ बहुत सारे पहुंच ही नहीं पाएंगे। और ऑफकोर्स हम ऐसा नहीं चाहते, हम नहीं चाहते कि ये एक्सरे बनाने के चक्कर में हम कुछ और देखने लग जाए, तो हम जितने भी एयर पार्टिकल्स उन सारे सारे एयर पार्टिकल्स को बाहर निकाल देंगे। अभी तक की बात समझ में आ गई? कैलकुलेशन अपन ने की नहीं है। इस टारगेट मेटल के पीछे यहां पर आप दूसरा मेटल रख सकते हो, इसके साथ चिपक के बड़ा दूसरा मेटल रख सकते हो। ये कोई कॉपर वगैरह हो कोई दिक्कत नहीं बेटा, मेटल होना चाहिए। सर ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि जैसे ही ये आपका टंगस्टन गर्म होगा तो पीछे अगर आपके पास कॉपर होगा जो खुद कंडक्टिंग है तो ये लगातार टंगस्टन में से हीट लेता रहेगा लेता रहेगा लेता रहेगा लेता रहेगा, तो आपको जो टंगस्टन है वो उतना ज्यादा गर्म नहीं होगा कि वो पिघल जाए। इवन हम एक छोटा सा एक और अरेंजमेंट भी करेंगे। हम क्या करेंगे कि इस कॉपर में से रनिंग वाटर भेजेंगे। सर ये रनिंग वाटर कैसे भेज रहा हूं जरा देखना। कॉपर के अंदर हम इस तरह से इस तरह से अंदर जगह बना लेंगे हल्की फुल्की, ठीक है। और क्या करेंगे कि अंदर से हम यहां पर ना कोल्ड वाटर भेजेंगे। अब सुनना बेटा, अब होगा क्या कि यहां फिलामेंट से करंट आएगा, करंट आएगा तो फिलामेंट गर्म होगा, फिलामेंट गर्म होगा तो मेटल से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, मेटल से इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है लगातार इलेक्ट्रॉन्स को बहुत तेज स्पीड से इस पॉजिटिवली चार्ज्ड हाई पोटेंशियल पर जो आपका टारगेट मेटल है उससे टकराएगा, उससे टकराएगा तो टारगेट मेटल गर्म होगा, उसमें से हीट लगातार कॉपर लेता रहेगा, और कॉपर अगर लगातार इसमें से हीट लेता रहेगा तो कॉपर के अंदर से हमने ठंडा पानी भेज दिया, यूं चलते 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 ठंडा पानी यूं बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है, लेकिन इस ठंडे पानी के बाहर गरम गरम कॉपर है, तो उस कॉपर में से लगातार हीट जो है वो इस पानी के पास आती रहेगी, आती रहेगी, आती रहेगी, आती रहेगी, और जो पानी है वो लगातार कॉपर में से हीट निकालता रहेगा, निकालता रहेगा, निकालता रहेगा, निकालता रहेगा, और आप डालोगे तो हॉट सॉरी डालोगे तो कोल्ड वाटर, और जब बाहर निकलेगा तो वो आएगा आपका हॉट वाटर। ये इसने हीट किस में से निकाली? कॉपर में से। कॉपर ने किस में से निकाली? टारगेट मेटल में से। टारगेट मेटल को ठंडा क्यों रखना है? अगर टारगेट मेटल ठंडा नहीं रहा तो ऑफ कोर्स हमारा जो टारगेट मेटल है वो पिघल भी सकता है, और हमारा सारा सारा Coolidge tube का एक्सपेरिमेंट जो है वो, या फिर Coolidge tube का जो अरेंजमेंट है वो सारा सारा खराब भी हो सकता है। इसलिए आप इस तरह से कोल्ड रनिंग वाटर भी भेज सकते हो। I hope you get the point. Fair enough. इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं कि कोई तुमसे पूछे बताओ Coolidge tube के यूजेस क्या हैं, तो यही लिखना है कि of course it makes it produce X-rays. ये नहीं लिखना है कि ये पानी को गर्म करने भी काम आती है, ठीक है। सिर्फ यही लिखना है कि एक्सरेज प्रोड्यूस करती है, है ना। हालांकि पानी को गर्म भी करती है, लेकिन ऑफकोर्स पानी गर्म करना पर्पस थोड़ी है, पर्पस तो एक्सरे बनाना है, ठीक है। यहां तक की बात समझ आ गई, यहां तक की बात समझ आ गई। अब मैंने लगभग लगभग सारी एक्सपेरिमेंटल बातें एक्सप्लेन कर दी है। अब सुनना, ये जो मैंने accelerating voltage लगाया है इसमें मुझे पता लग गया कि ये लोअर पोटेंशियल, ये हायर पोटेंशियल। जो लोअर पोटेंशियल है that is our cathode, और ये जो हायर पोटेंशियल है it is of course our anode. As you can see that कि cathode, this basically this metal plate is source of electron, ये लगातार इलेक्ट्रॉन निकाल रही है। और इलेक्ट्रॉन क्यों निकाल रही है? इसके जस्ट पास में एक फिलामेंट है जो लगातार गर्म हो रहा है और वो लगातार इस यहाँ के इलेक्ट्रॉन्स बड़ा लगातार ऐसे एमिट कराता जाएगा। तो आप कह सकते हो कि cathode is basically source of electrons, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉन्स गए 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 एनोड से टकराए, इन इलेक्ट्रॉन्स ने अपनी एनर्जी का कोई पार्ट लूज किया, जो पार्ट लूज किया वो फोटोन के फॉर्म में बाहर निकला और उससे एक्सरेज निकले। एक्सरेज कहां से निकल रहे हैं? एनोड से। तो आप कह सकते हो कि एनोड जो है वो basically source of एक्सरेज है, जो एक्सरेज है उसका सोर्स बेटा आपको कौन है, एनोड है। फेयर इनफ, यहां तक भी सारी की सारी बात बेटा मेरे ख्याल समझ में आई गई होगी। हालांकि बेटा एक बात और है कि जस्ट जहां से इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे होते हैं उसके सामने एक कार्डबोर्ड लगा देते हैं और उस कार्डबोर्ड में एक हल्का सा ऐसे एक होल कर देते हैं, इसको हम नाम देते हैं कॉलिमेटर। क्या करते हैं, एक सामने स्क्रीन रख देते हैं और स्क्रीन के अंदर ऐसे एक छोटा सा होल क्रिएट कर देते हैं। इसके कारण क्या होगा कि जितने भी इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे ना वो सारे के सारे इस होल में से निकलेंगे, और अगर होल में से निकलेंगे तो एक बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ जाएगा। बड़ा क्या आ जाएगी, बीम ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो आप कह सकते हो कि कोलिमेटर जो है it produces beam shape of electrons. जो इलेक्ट्रॉन्स निकल रहे हैं उनको ऐसे रैंडम डायरेक्शंस में नहीं भेज रहा, सीधा सीधा भेज रहा। कौन, आपका कॉलिमेटर। ये हमारा एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। मैं फिर से रिपीट करता हूं, फिलामेंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस है वी एफ, लगातार करंट आएगा, करंट आएगा तो फिलामेंट गर्म होगा, फिलामेंट गर्म होगा तो मेटल गर्म होगा, मेटल गर्म होगा तो लगातार इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे। इलेक्ट्रॉन्स तो हर रैंडम पॉसिबल डायरेक्शन में निकलेंगे, लेकिन सामने एक कॉलिमेटर लगा रखा है, सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स इसमें से अगर निकलेंगे तो एक बीम शेप में निकलेंगे। ये इलेक्ट्रॉन भागे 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 क्यों? क्योंकि हमने इलेक्ट्रिक फील्ड लगा दी ऐसे। ये इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे कैसे लगाई? हमने मेटल को लोअर पोटेंशियल से और यहाँ पर टारगेट मेटल को हायर पोटेंशियल से मैंने ज्वाइन कर दिया। यहाँ पर हायर पोटेंशियल, यहाँ पर लोअर पोटेंशियल, तो ये कैथोड और ये एनोड, इलेक्ट्रिक फील्ड आ गई है ऐसे। उसने सारे के सारे इलेक्ट्रॉन्स को यूं ड्रैग किया, अच्छी खासी काइनेटिक एनर्जी से इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो टारगेट मेटल से टकराएंगे। जैसे टारगेट मेटल से टकराएंगे, टारगेट मेटल जो होगा उस इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी लॉस होगी उसका उस एनर्जी लॉस को फोटोन की फॉर्म में लगातार एमिट करता रहेगा, और ये जो फोटोन्स है अच्छी खासी एनर्जी से बाहर निकलेंगे। अच्छी खासी एनर्जी से निकलने वाला जो फोटोन है उसको हम क्या बोलते हैं, एक्सरेज। टारगेट मेटल लगातार गर्म होगा, उसमें से हीट निकालने के लिए पीछे हमने कॉपर लगा दिया, कॉपर में से हीट निकालने के लिए हमने रनिंग वाटर यूज कर लिया। ये सारा का सारा एक्सपेरिमेंटल सेटअप है। हमने जानबूझ के बेटा सारे के सारे अरेंजमेंट को एक ऐसी ट्यूब में रखा, वैक्यूम ट्यूब में रखा, जिसके अंदर हमने सारे के सारे एयर पार्टिकल्स बाहर निकाल लिए। कारण क्या है, हम नहीं चाहते कि इलेक्ट्रॉन जो है वो एयर पार्टिकल्स के साथ किसी प्रकार का कोई रिएक्शन करें, किसी प्रकार से कोई आयनाइजेशन वगैरह करें। एक बात और, हो सकता है कि कोई समझदार बच्चा हो ना, उसने एक चीज ऑब्जर्व की हो कि सर ये फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट का उल्टा है, ये जो एक्सरे का फॉर्मेशन है ये काफी हद तक फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट का उल्टा है। फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट के अंदर हमने हाईली एनर्जेटिक फोटोन गिराए थे तो उन्होंने इलेक्ट्रॉन निकाले थे, और हमने यहां पर इलेक्ट्रॉन गिराए हैं तो उन्होंने हाईली एनर्जेटिक फोटोन निकाले। बिल्कुल अगर देखो तो कॉन्सेप्चुअली उसका जस्ट उल्टा है। वहां पर फोटॉन्स एब्जॉर्ब हो रहे थे, यहां पर फोटॉन्स एमिट हो रहे हैं, है कि नहीं? चलिए अच्छी बात है बेटा।
समझ गए इस बात को? And the concept behind these slowing down of electrons is of course कि इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो टारगेट मेटल के न्यूक्लियस के आस पड़ोस से गुजरेंगे, जैसे आस पड़ोस से गुजरेंगे Bremsstrahlung Effect के कारण बड़ा उसकी लगातार स्पीड चेंज होगी, काइनेटिक एनर्जी चेंज होगी, और जितनी काइनेटिक एनर्जी चेंज होगी वो फोटोन के फॉर्म में बाहर निकलेगी। अब आते हैं कैलकुलेशन पे, ठीक है, सारी बात मुझे लगता है समझ में आ गई होगी। अगर यहां का पोटेंशियल जीरो है तो यहां का पोटेंशियल जीरो, यहां का पोटेंशियल जीरो, यहां का पोटेंशियल जीरो, यहां से यहां पोटेंशियल बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा? वी ए। वी ए मतलब accelerating voltage. Accelerating voltage किस ऑर्डर में है? किलो वोल्ट के ऑर्डर में है। यहां का potential V A V A V A V A, तो यहां का पोटेंशियल भी तो वी ए, ठीक है। जैसे इलेक्ट्रॉन यहां से निकला, जस्ट निकलते ही कम ऐसे बिल्कुल जस्ट हल्की सी छोटी मोटी स्पीड से इलेक्ट्रॉन निकला होगा, तो मैं यहां पर इसकी इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जीरो मान रहा हूं। ये इलेक्ट्रॉन जब यहां पहुंचेगा तो इसके पास अच्छी खासी काइनेटिक एनर्जी होगी। काश मैं काइनेटिक एनर्जी निकाल पाऊं, तो मैं यहां से लेकर यहां तक टोटल मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व कर रहा हूं। इस इलेक्ट्रॉन के यहां से लेकर यहां तक पोजीशन वन से लेकर पोजीशन टू तक मैं टोटल मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व कर रहा हूं। इनिशियल काइनेटिक, मैं ऐसा अज्यूम कर रहा हूं कि इलेक्ट्रॉन मेटल सरफेस से निकला है तो हल्की फुल्की काइनेटिक एनर्जी से निकला होगा, let it be zero. Initial electrostatic potential energy, charge minus E multiplied by यहां का potential zero. I really hope electrostatic potential आपको लिखनी आती है। इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला होता है charge multiplied by potential, that is equals to position two पर काइनेटिक एनर्जी कितनी है, let's say K, potential energy कितनी है माइनस ई इंटू यहां पर पोटेंशियल, यहां पर पोटेंशियल है वी ए, ये इधर गया तो काइनेटिक एनर्जी की वैल्यू आ गई है ई इंटू वी ए। तो मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर आपने अगर आपने ये accelerating voltage let's say for example दो हज़ार वोल्ट अगर यूज किया, तो ये इलेक्ट्रॉन जब यहां पहुंचेगा तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी होगी, इसको ई से मल्टीप्लाई करो, दो हज़ार इलेक्ट्रोवोल्ट। जब इसके पास काइनेटिक एनर्जी दो हज़ार इलेक्ट्रोवोल्ट होगी तो जब ये इस टारगेट मेटल से टकराएगा तो ये एनर्जी लॉस भी इसी ऑर्डर में करेगा, इसका फ्रैक्शन करेगा, इसकी आधी करेगा, वन फोर्थ करेगा, वन थर्ड करेगा, तो जो एनर्जी लॉस्ट होगी वो भी किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में होगी, और अगर वो किलो इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में होगी तो वो जो लैम्डा आएगा वो भी खूब बड़ा आएगा, मतलब अच्छा खासा वो लैम्डा काफी छोटा आएगा। जैसे मान लो कि इस एग्जाम्पल में ये इलेक्ट्रॉन यहां पहुंचा और इसके पास एनर्जी है इतनी, किसी इलेक्ट्रॉन ने अपनी एनर्जी का आधा एनर्जी लॉस कर दिया let's say, तो आप कहोगे सर एनर्जी लॉस्ट जो है वो इसकी हाफ हो गई है। हाफ बड़ा कितनी हो गई है, थाउजेंड इलेक्ट्रोवोल्ट। और जितनी एनर्जी लॉस्ट हुई है वो किस फॉर्म में बाहर निकलती है, फोटोन की फॉर्म में बाहर निकलती है। So this energy lost must be equals to H C by lambda. तो मेरे पास लैम्डा आ गया है H C upon thousand electrovolt. घबराने की जरूरत नहीं है, एच सी अपन ने याद कर रखा है बारह हजार चार सौ बीस इलेक्ट्रोवोल्ट एंगस्ट्रॉम। बड़ा कई बुक्स में बारह हज़ार चार सौ भी दे रखा होता है, कैलकुलेशन आसान करने के लिए वो आप यूज कर लिया करो। और नीचे मेरे पास आ गया thousand electrovolt, electrovolt electrovolt cancel, zero zero cancel, ये दो जीरो बड़ा यहाँ पर आया, मेरे पास आ गया twelve point four two angstrom. इसका मतलब यहां पर अगर मैंने accelerating voltage two thousand volt अगर लगाया तो इलेक्ट्रॉन यहां पर जाएगा तो उसके पास एनर्जी होगी टू थाउजेंड इलेक्ट्रोवोल्ट। अगर वो इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी की हाफ एनर्जी अगर फोटोन के फॉर्म में लूज करता है तो जो फोटोन निकलेगा वो बारह पॉइंट चार दो एंगस्ट्रॉम के आसपास की लैम्डा का होगा। ये इस लैम्डा का जो फोटोन है वो कौन सी रेंज में आता है, आप बोलो सर एक्सरे में, तो वो एक्सरे होगा। वो क्या होगा, एक्सरे होगा। और क्या होगा? I hope तुम कैलकुलेशन समझ गए होंगे। जैसे मैं चलो एक एक वैल्यू और लेता हूं, मान लो कि ये पोटेंशियल डिफरेंस मैंने यहां से यहां तक एट थाउजेंड वोल्ट लगाया, मैंने जानबूझ के थाउजेंड्स के ऑर्डर में लगा रहा हूं। जैसे मैंने यहां पर एट थाउजेंड पोटेंशियल डिफरेंस लगाया तो ऑब्वियस बात है कि जब ये इलेक्ट्रॉन यहां पर पहुंचेगा तो उसके पास जो काइनेटिक एनर्जी होगी वो एट थाउजेंड इलेक्ट्रोवोल्ट होगी। जब टकराएगा तो इसका कोई फ्रैक्शन एनर्जी लॉस होगा, या तो सारी एनर्जी लॉस होगी या इसकी half, one third, one fourth, दस परसेंट, बीस परसेंट इसकी फ्रैक्शन होगी। तो ऑब्वियस बात, चलो मान लेते हैं कि इसकी बीस परसेंट एनर्जी लॉस हुई, बेटा इसकी बीस परसेंट एनर्जी लॉस मतलब इसकी वन फिफ्थ, बेटा इसकी वन फिफ्थ बेटा कितनी हो गई है, one six double zero electrovolt, and that is equals to H C by lambda. मेरे पास आ गया सोलह सौ इलेक्ट्रोवोल्ट इस बारह हजार चार सौ बीस electrovolt upon lambda. Electrovolt electrovolt cancel, lambda में आपका आंसर आ जाएगा। ये जो लैम्डा आएगा अगेन एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में आएगा, और अगर ये एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में आएगा तो ऑब्वियस बात है कि ये हमारा क्या है, एक्सरे है। तो मेरे ख्याल से आप इस बात को समझ गए हो कि अगर ये एक्सेलरेटिंग वोल्टेज अगर हम थाउजेंड्स के ऑर्डर में अगर लगाते हैं तो इलेक्ट्रॉन के पास यहां पर एनर्जी थाउजेंड्स ऑफ इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में आती है, और अगर ये थाउजेंड्स ऑफ इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में आएगी तो जो एनर्जी लॉस होगी वो भी थाउजेंड्स ऑफ इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में होगी। तो जो फोटोन निकलेंगे उनके पास भी एनर्जी थाउजेंड्स ऑफ इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में होगी, और अगर किसी फोटोन के पास अगर एनर्जी थाउजेंड्स ऑफ इलेक्ट्रोवोल्ट के ऑर्डर में है तो उसके पास लैम्डा एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में है, और अगर लैम्डा एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर में है तो उसे बड़ा बड़े आराम से क्या बोल सकते हैं, एक्सरे बोल सकते हैं। I hope तुम इस बात को तो समझ ही गए होंगे।
मैं एक बार के लिए उस वेवलेंथ को कंसिडर करना चाहता हूं जो सबसे छोटी होगी। सबसे छोटी वेवलेंथ का एक्सरे वो होगा जिसके पास एनर्जी सबसे ज्यादा होगी। सबसे ज्यादा एनर्जी का फोटोन तब निकलेगा जब वो सारी की सारी एनर्जी, सारी की सारी जो इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी थी वो सारी की सारी वेस्ट कर दे। अगर फ्रैक्शन लॉस करेगा तो ऑफ कोर्स फ्रैक्शन ही फोटोन के फॉर्म में निकलेगा। तो चलिए उस लैम्डा को देखते हैं, उसका हम नाम भी निकालते हैं, उसका हम फॉर्मूला भी याद करते हैं। बेटा उसका हम फॉर्मूला भी याद करते हैं। मैं बेटा इस डायग्राम पर वापस से भी आऊंगा, एक दो बातें बोलनी है मेरे को, लेकिन एक बार मैं वो तुम्हें पूरा फंडा समझा देता हूं। हेडिंग लिखिए बेटा, this is Cutoff wavelength. बेटा लैम्डा सी से भी तुम रिप्रेजेंट कर सकते हो। This is the shortest possible wavelength of X-ray. This is the smallest wavelength of X-ray spectrum. बेटा जो सारा का सारा हमारा एक्सरे निकला है ना, उसमें सबसे छोटी वाली वेवलेंथ, और सबसे छोटी वाली वेवलेंथ है, इसका मतलब ये जो आपका फोटोन है ना जिसके पास सबसे छोटी वेवलेंथ है, ये जो फोटोन है ये मोस्ट एनर्जेटिक है। ये बेटा मोस्ट एनर्जेटिक है। और ये मोस्ट एनर्जेटिक क्यों है? क्योंकि ये उस इलेक्ट्रॉन की सारी की सारी एनर्जी को यूज कर रहा है, ये सारी की सारी एनर्जी को यूज कर रहा है,
नीचे बुला रहे हैं आप, नीचे ले चलो, ठंडा हो गया होगा।
सारे की सारी एनर्जी को यूज कर रहा है। जैसे इलेक्ट्रॉन जब उस टारगेट मेटल से टकराया तो उस टाइम पर उसके पास एनर्जी थी E into V A. इस बार जो फोटोन निकला है बड़ा कितनी वेवलेंथ का, लैम्डा सी वेवलेंथ का, इसने सारी एनर्जी यूज कर ली। तो आप कह सकते हो कि that is H C by lambda cut off should be equal to E into V A. Lambda cut off की वैल्यू आ गई H C upon E V. बेटा एच सी अपन ने याद कर रखा है बारह हजार चार सौ बीस इलेक्ट्रोवोल्ट एंगस्ट्रॉम। बेटा इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो कैंसिल, ये accelerating voltage वोल्ट में लिख देना, वोल्ट वोल्ट भी कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ और सिर्फ एंगस्ट्रॉम आ जाएगा।
ये सिर्फ और सिर्फ बेटा क्या जाएगा, एंगस्ट्रॉम। तो आपको तो सिर्फ और सिर्फ accelerating voltage लिखना है फॉर्मूले के अंदर बेटा, वो भी किसमें, वोल्ट में। मैं फिर से बोलता हूं, यहां पर इलेक्ट्रोवोल्ट था, इलेक्ट्रो से इलेक्ट्रो कैंसिल हो गया, वोल्ट से बड़ा वोल्ट कैंसिल हो गया। ये अगर आप accelerating voltage, accelerating voltage बेटा मैंने स्मॉल ए से लिखा था, accelerating voltage अगर लिख दोगे तो लैम्डा कट ऑफ आपका बड़े आराम से आ जाएगा। I hope you get the point. आगे चलते हैं। हाँ बेटा, Cutoff wavelength निकालना I hope आप समझ गए होंगे, और बहुत ही सिंपल सा फंडा है कि cut off wavelength is the wavelength of most energetic photon. सबसे ज्यादा एनर्जेटिक फोटोन तब निकलेगा जब जो इलेक्ट्रॉन टकरा रहा है उसके पास जितनी एनर्जी है सारी की सारी एनर्जी फोटोन के फॉर्म में निकाल दे। हम जानते हैं कि टकराने वाले फोटोन के पास एनर्जी होगी E into V A, where V A is of course the accelerating voltage, और it should be equal to H C by lambda. Lambda is of course the cut off wavelength. H C की बेटा वैल्यू हमने याद कर रखी है बारह हज़ार चार सौ बीस। हर सवाल के अंदर एग्जैक्टली आपको दे रखी होगी, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। एच सी वी के मोस्टली सवालों के अंदर बारह हज़ार चार सौ दे रखी है, कैलकुलेशन आसान करने के लिए, तो वो आप वो यूज़ कर सकते हैं। अपनी शीट में कहीं कहीं बारह हज़ार चार सौ बीस लिखा हुआ है, कहीं कहीं बारह हज़ार चार सौ लिखा हुआ है, तो जो सवाल में दे रखी है वो आप यूज़ कर सकते हैं। I hope you get the point. और इलेक्ट्रोवोल्ट इलेक्ट्रोवोल्ट कैंसिल हो जाएगा और Cutoff wavelength आपके पास आएगी बारह हज़ार चार सौ बीस upon accelerating voltage, the value will be in angstrom. ये सबसे छोटी वेवलेंथ है, this is the smallest of all the wavelength. बाकी सारी वेवलेंथ भी निकलेंगी लेकिन सबसे छोटी वेवलेंथ आपकी इस फॉर्मूले से निकल सकती है। मैं एक छोटा सा सवाल पूछ लूं आपसे, Example, find cut off wavelength if accelerating voltage is twenty K V. K of course means kilo, means thousand. तो आप कह सकते हो कि वैसे फॉर्मूला लगाना चाहो फॉर्मूला भी लगा सकते हो कि जो आपका accelerating voltage है वो बीस हजार वोल्ट है, ठीक है। तो आपके टारगेट मेटल से जब इलेक्ट्रॉन टकराएगा तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी ऑफ कोर्स होगी ट्वेंटी थाउजेंड इलेक्ट्रोवोल्ट। और Cutoff wavelength तो स्मॉलेस्ट वेवलेंथ है एक्सरे की, वो तब निकलेगी जब इलेक्ट्रॉन अपनी सारी की सारी एनर्जी को लॉस कर दे। So it should be equal to H C by lambda. मेरे पास आ गया lambda is equals to H C upon twenty.
thousand electrovolt. बड़ा एच सी हमने याद कर रखी है बारह हजार चार सौ बीस electrovolt angstrom upon twenty thousand electrovolt. Electrovolt electrovolt cancel, ये बड़ा कैंसिल, एक दो तीन तीन जीरो वन टू थ्री, बड़ा मेरे ख्याल से point six two one angstrom आ गया होगा। एक बार चेक करना मैंने सही तो क्या ना, बड़ा one two three one two three, हाँ बड़ा बिल्कुल सही, point six two one angstrom. तो आपके पास जो Cutoff wavelength आई है इस केस में, that cut off wavelength is of course point six two one angstrom. इसका ये अर्थ बिल्कुल नहीं है कि इससे बड़े वाले लैम्डा नहीं निकलेंगे, इसके बड़े वाले लैम्डा भी निकलेंगे। अगर मान लो कि कभी इलेक्ट्रॉन ने अपनी काइनेटिक एनर्जी का सिर्फ और सिर्फ नब्बे परसेंट एनर्जी ही फोटोन के फॉर्म में निकाला, तो आप बोलोगे sir this into ninety by hundred is equals to H C by lambda, वो वाला लैम्डा भी निकलेगा। कोई ना कोई इलेक्ट्रॉन तो ऐसा भी होगा जो अपनी एनर्जी का अस्सी परसेंट जो होगा वो फोटोन के फॉर्म में निकालेगा, तो उस केस में आप बड़े आराम से बोल पाओगे twenty thousand electrovolt into eighty by hundred should be equal to H C by lambda. कोई ना कोई इलेक्ट्रॉन ऐसा भी होगा जो अपनी एनर्जी का पचहत्तर परसेंट जो होगा वो फोटोन के फॉर्म में निकालेगा, तो वो वाला लैम्डा भी होगा। कोई ना कोई इलेक्ट्रॉन ऐसा भी होगा जो अपनी एनर्जी का सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट जो है वही फोटोन के फॉर्म में निकालेगा, तो बाकी सारे लैम्डा भी पॉसिबल है, सिर्फ और सिर्फ यही लैम्डा पॉसिबल नहीं है, बाकी सारे लैम्डा जो इससे ज्यादा है वो सारे पॉसिबल है, इससे छोटा वेवलेंथ पॉसिबल नहीं है। This is the smallest wavelength possible, or we can say कि this is the most energetic photon emitted. बाकी बड़ा फोटोन भी निकलेंगे जरूर। तो आप ऐसे में ऐसा कह सकते हो कि इससे जितने फोटॉन्स निकले, इससे जितने फोटॉन्स निकले उन सबका अगर मैं अगर इंटेंसिटी अगर मेजर करूं तो आप इंटेंसिटी वर्सेस वेवलेंथ के बीच में अगर ग्राफ प्लॉट करोगे तो आप पाओगे कि point six two one angstrom से छोटा कोई फोटोन नहीं निकलेगा, उससे ज्यादा बड़ा सारे फोटोन निकलेंगे, and the graph will be like this. ये ग्राफ बेटा मैं मैथमेटिकली प्रूव नहीं कर सकता, ये एक्सपेरिमेंटल कर्व है कि पॉइंट सिक्स टू वन से छोटी वेवलेंथ के कोई फोटोन नहीं निकलेंगे, इससे ज्यादा जो वेवलेंथ है उसके फोटॉन्स निकलेंगे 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 सारे photons. Point six two one से छोटे एनर्जी के फोटॉन्स बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। फेयर इनफ, बात समझ आ गई। एक सवाल और बड़ा, एक सवाल और, find accelerating voltage such that such that Cutoff wavelength is one angstrom. Cutoff wavelength अगर एक एंगस्ट्रॉम है तो accelerating voltage कितना होना चाहिए? वेरी इजी, हम जानते हैं, डायरेक्ट फॉर्मूला लगाना चाहो फॉर्मूला लगा सकते हो, अदरवाइज आप कह सकते हो कि accelerating voltage के लिए cut off wavelength, cut off wavelength मतलब सबसे ज्यादा एनर्जेटिक फोटोन, सबसे ज्यादा एनर्जेटिक फोटोन के पास जो एनर्जी होगी it should be equal to energy of the electron, क्योंकि वो अपनी सारी की सारी एनर्जी लॉस कर रहा है। आप कह सकते हो कि accelerating voltage की वैल्यू आ गई है H C upon cut off wavelength into E. H C बेटा अपन ने याद कर रखा है बारह हजार चार सौ बीस electrovolt angstrom divide by cut off wavelength कितनी है one angstrom into E. E से ई कैंसिल, एंगस्ट्रॉम से एंगस्ट्रॉम कैंसिल, बड़ा मेरे ख्याल से बारह हजार चार सौ बीस वोल्ट ही आ गया बड़ा आपका आंसर, बारह हजार चार सौ बीस वोल्ट। इतना पोटेंशियल डिफरेंस अगर लगाओगे तो ऑफ कोर्स बेटा आपका क्या कहते हैं बेटा, ऑफ कोर्स बेटा आपका Cutoff wavelength होगा वो एक एंगस्ट्रॉम आ जाएगा। Cutoff wavelength एक एंगस्ट्रॉम आ जाएगा, इसका मतलब ये नहीं कि सिर्फ और सिर्फ एक एंगस्ट्रॉम के फोटोन ही निकलेंगे, इसका मतलब ये है कि एक एंगस्ट्रॉम और उससे एक एंगस्ट्रॉम और उससे ज्यादा के सारे तरह के फोटॉन्स निकलेंगे। तो आप कह सकते हो कि इस केस में अगर कोई मुझसे पूछ ले कि इंटेंसिटी वर्सेस वेवलेंथ, अगर कोई मुझसे ग्राफ पूछेगा तो मैं कहूंगा कि वन एंगस्ट्रॉम की बहुत छोटी सी इंटेंसिटी होगी, बाकी उससे ज़्यादा फोटॉन्स जो होंगे बेटा, उससे ज़्यादा लैम्डा जो होंगे उसके फोटॉन्स भी निकलेंगे। दो एंगस्ट्रॉम वेवलेंथ के फोटोन भी निकलेंगे, तीन एंगस्ट्रॉम वेवलेंथ के फोटोन भी निकलेंगे, चार एंगस्ट्रॉम वेवलेंथ के फोटोन भी निकलेंगे, पांच के भी निकलेंगे, छह के भी निकलेंगे, सबके निकलेंगे। लेकिन एक, एक एंगस्ट्रॉम से, वन एंगस्ट्रॉम से छोटी वेवलेंथ के फोटोन नहीं निकलेंगे। This is the most energetic photon and the rough sketch of intensity versus wavelength is like this. ठीक है बच्चों, एक छोटा सा सवाल और पूछ लेता हूं बेटा, कहीं ना कहीं आपको ये वाला सवाल दिख भी जाएगा, तो एक छोटा सा सवाल और पूछ सकता हूं मैं आपसे। सीधा बेटा अगर Cutoff wavelength निकालना हो तो बारह हजार चार सौ बीस डिवाइड बाई accelerating voltage कर देना, ये आपका आंसर आ जाएगा एंगस्ट्रॉम के अंदर। एक सवाल और, एक सवाल और सवाल बेटा, if accelerating voltage is thirty K V, find Highest frequency of X-ray emitted, जो एक्सरे एमिटेड है उसकी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी निकालो। तो एक तरीका तो बड़ा ही है कि हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी वाला फोटोन वही है जिसका लैम्डा सबसे कम था, because we know that कि frequency is of course c by lambda. जो लैम्डा सबसे छोटा था ऑफ कोर्स बड़ा उसकी फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा। तो एक तरीका तो ये होगा कि पहले लैम्डा निकाल लो, lambda is one two four two zero divide by voltage, बेटा कितना थर्टी थाउजेंड है बेटा, ये ये एंगस्ट्रॉम में आ गया। इसको यहां रख दो, आपका आंसर आ जाएगा। डायरेक्ट भी कर सकते हो, डायरेक्ट आप ऐसे कर सकते हो कि जो इलेक्ट्रॉन टारगेट मेटल से टक्कर करेगा उसके पास एनर्जी होगी E into V A, it should be equal to, अगर लैम्डा चाहिए तो एच सी बाई लैम्डा, और अगर फोटोन की अगर एनर्जी चाहिए, अगर फ्रीक्वेंसी चाहिए तो आप उसको एच इंटू एफ भी लिख सकते हो। E into V A is the kinetic energy of the electron which has just striking the target metal. सबसे ज्यादा एनर्जी का एनर्जी का जो फोटोन निकलेगा उसके पास फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा तब होगी जब वो उस इलेक्ट्रॉन के सारे के सारे एनर्जी को यूज कर लेगा। सारे के सारे एनर्जी कितनी है, E into V A, that should be equal to H F. E into V A किया तो मेरे पास आ गया thirty thousand electrovolt, that should be equal to H. H बेटा वैसे जूल्स में तो याद ही रहता है, काश इलेक्ट्रोवोल्ट में भी याद हो, तो आप बोलोगे सर याद है, हमने बेटा आपको पहले भी याद करा रखा है, नहीं याद तो बेटा ठीक है कोई बात नहीं, सवाल में लिखा होगा। Four point one four into ten raise to power minus fifteen electrovolt second into F. Electrovolt electrovolt cancel, और फ्रीक्वेंसी की वैल्यू आ गई बेटा आपके पास thirty thousand upon four point one four into ten raise to power fifteen. बड़ा ऊपर चला जाएगा ना इसलिए one upon second, one upon second is also known as hertz. बड़ा देखना कितना आता है, thirty divided by four point one four, ये बड़ा seven point two four into ten raise to power eighteen hertz. बड़ा रफली आपके पास वैल्यू ऐसा आ जाएगी। आप ऐसे भी निकाल सकते थे, आपकी मर्जी बेटा, आपकी मर्जी। I hope you get the point. आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट is Find cutoff wavelength if accelerating voltage is forty K V. आप भी सोच रहे होंगे सर बार बार उसी तरह के सवाल करा रहे हैं। हाँ बेटा, एक, एक छोटा सा पॉइंट और बताना था इसलिए। Cutoff wavelength बेटा आपको आपको याद ही हो गया, Cutoff wavelength वाला फोटोन सबसे ज़्यादा एनर्जेटिक होगा और वो इलेक्ट्रॉन की सारी एनर्जी यूज कर लेगा। इलेक्ट्रॉन के पास एनर्जी है forty thousand electrovolt, that is equals to H C by lambda. बड़ा लैम्डा आ गया H C upon forty thousand electrovolt. H C is बारह हजार चार सौ बीस electrovolt angstrom upon forty thousand electrovolt. Electrovolt electrovolt cancel, ठीक है। बड़े point three one zero five angstrom आ गया। ये आपके Cutoff wavelength है। It doesn't mean कि बेटा सिर्फ और सिर्फ यही वेवलेंथ निकलेगी, इसके अलावा भी सारे निकलेंगी, लेकिन ये सबसे छोटी वेवलेंथ है जो आपकी निकलेगी। आपको बस यहाँ से बिल्कुल पता है, पिछले तीनों सवाल इसी फंडे पे थे। एक सवाल और इसी में, find wavelength of radiation which emits if electron loses thirty percent of its energy during collision. अगर इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी का सिर्फ तीस परसेंट ही फोटोन के फॉर्म में अगर लूज करे तो वेवलेंथ कितनी निकलेगी? ये वाली वेवलेंथ तो तब निकली जब इलेक्ट्रॉन ने अपनी सारी की सारी जो एनर्जी है, सारी की सारी जो एनर्जी है वो फोटोन के फॉर्म में बाहर निकाल दी। लेकिन अगर तीस परसेंट एनर्जी ही फोटोन के फॉर्म में निकालेगी तो क्या होगा? तो आप कहोगे कि सर एक्चुअल एनर्जी तो उसके फोर्टी थाउजेंड इलेक्ट्रोवोल्ट है, इसकी सिर्फ थर्टी परसेंट, तो into thirty by hundred, into thirty by hundred must be equal to H C by lambda. H C है बेटा बारह हजार चार सौ बीस इलेक्ट्रोवोल्ट एंगस्ट्रॉम अपॉन लैम्डा, ये लैम्डा आ जाएगा। इलेक्ट्रोवोल्ट इलेक्ट्रोवोल्ट बड़ा आपका कैंसिल, बड़ा सॉल्व करना, बड़ा लैम्डा की वैल्यू बड़ा मेरे ख्याल से one point zero three five angstrom आ गया। अब ये मत सोचना कि सिर्फ और सिर्फ बड़ा मैं इसे लैम्डा सी लिख रहा हूं कि सिर्फ यही दो वेवलेंथ निकलेंगी, और भी पचासों तरह के, पचासों क्या हजारों करोड़ों अरबों खरबों तरह की वेवलेंथ निकलेंगी, हर तरह की वेवलेंथ निकलेंगी, लेकिन इससे छोटी वेवलेंथ नहीं होंगी, इससे ज्यादा वेवलेंथ तो सारी निकलती रहेंगी। क्योंकि ऐसा भी तो हो सकता है कि है ना कोई ना कोई फोटोन तब एमिट हो जब इलेक्ट्रॉन अपनी एनर्जी का ट्वेंटी परसेंट जो है वो फोटोन के फॉर्म में निकाले, तो यहां पर ट्वेंटी आ जाएगा, तो एक लैम्डा और आ जाएगा। जब फोटोन वो वाला फोटोन बताओ, वो उस वाले फोटोन की वेवलेंथ बताओ जब इलेक्ट्रॉन ने अपनी एनर्जी का टेन परसेंट जो है फोटोन के फॉर्म में निकाला, तो यहाँ पर टेन लिख देना, तो अगला लैम्डा आ जाएगा। तो बहुत सारे लैम्डा पॉसिबल होंगे, लेकिन इससे छोटा लैम्डा पॉसिबल नहीं होगा। तो इस केस में अगेन बेटा अगर आप उस एक्सरे ट्यूब से निकलने वाले जितने फोटॉन्स हैं अगर आप उनकी इंटेंसिटी मेजर करोगे वेवलेंथ के साथ, तो आप पाओगे कि point three one zero five angstrom से छोटी वेवलेंथ पर कोई इंटेंसिटी नहीं है। हाँ, उसके आगे वाले सारे लैम्डा पॉसिबल हैं। पहले बेटा इंटेंसिटी बढ़ती है, बेटा फिर इंटेंसिटी घटती है। ये एक्सपेरिमेंटल ग्राफ है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। Fair enough. इनमें कहीं ना कहीं बेटा आपका ये one point zero three five angstrom भी यहाँ है। ठीक है बच्चों, I hope ये वाली बात तो आपके समझ में आ गई होगी। आगे चलते हैं बेटा, अब मैं आपसे दो चार छोटी बातें और पूछ रहा हूं। अगर मान लीजिए कि मैं accelerating voltage को बढ़ाऊंगा तो क्या फर्क पड़ेगा? अगर मैं accelerating voltage को इंक्रीज करूंगा तो क्या होगा? अगर आप accelerating voltage को इंक्रीज करोगे तो आपके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं जो टारगेट मेटल पर टकराए हैं उनकी एनर्जी बढ़ेगी। अगर उनकी एनर्जी बढ़ेगी तो ऑफ कोर्स ऑफ कोर्स जो एनर्जी लॉस्ट है टारगेट मेटल से टकराने पर, जो एनर्जी लॉस्ट है वो भी बढ़ेगी। अगर वो बढ़ेगी तो ऑफ कोर्स जो फोटॉन्स निकल रहे हैं उनकी एनर्जी बढ़ेगी। अगर फोटॉन्स की एनर्जी बढ़ेगी तो ऑब्वियस बात है कि कम लैम्डा के फोटोन ज्यादा निकलेंगे। क्या बेटा? कम लैम्डा के फोटोन ज्यादा निकलेंगे। कम लैम्डा के फोटोन ज्यादा निकलेंगे तो आप कह सकते हो कि आप इस केस में एक तरह से हार्ड एक्सरेज बना रहे हो। तो अगर आपको हार्ड एक्सरे बनाने हैं तो accelerating voltage को बढ़ा दीजिए। अगर आपने accelerating voltage कम किया तो जो इलेक्ट्रॉन्स टारगेट मेटल के पास पहुंचेंगे उनके पास एनर्जी कम होगी, तो एनर्जी लॉस्ट भी कम होगी। एनर्जी लॉस्ट कम होगी तो लैम्डा ज्यादा होगा, लैम्डा ज्यादा होगा तो आपका सॉफ्ट एक्सरे बनेगा। तो कभी हार्ड एक्सरे या सॉफ्ट एक्सरे बनाना हो तो आप accelerating voltage को चेंज करके हार्ड एक्सरे और सॉफ्ट एक्सरे बना सकते हैं। Fair enough. इस बात को एक तरीके से और समझ सकते हैं। Cutoff wavelength is one two four two zero upon accelerating voltage. Accelerating voltage जितना ज्यादा होगा आपका Cutoff wavelength उतना ही कम होगा। जितना ज्यादा आपका accelerating voltage, cut off wavelength उतना ही छोटा। Cutoff wavelength जितना छोटा, of course hard ray hard x-ray बनने के चांसेस उतने ही ज्यादा है। ठीक है, समझ में आ गई बात। इसी तरह से कोई मुझे कह दे कि सर पोटेंशियल अक्रॉस फिलामेंट को अगर इंक्रीज कर दूं तो हो सकता है बहुत सारे बच्चे तो भूल ही गए होंगे कौन सा फिलामेंट। बड़ा याद करो, आपने कैथोड पर एक मेटल रखा हुआ था, मेटल को गर्म करने के लिए आपने यहां पर एक फिलामेंट ले रखा था और फिलामेंट को आपने ऐसे किसी न किसी बैटरी से जोड़ रखा था जिसका पोटेंशियल डिफरेंस है वी एफ। अगर आप ये वाला पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाओगे तो यहां पर करंट बढ़ेगा, यहां पर करंट बढ़ेगा तो ये फिलामेंट ज्यादा हीट लॉस करेगा, ज्यादा हीट लॉस करेगा तो इस मेटल में से ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स निकलेंगे, मेटल में से अगर ज्यादा इलेक्ट्रॉन निकलेंगे तो इस टारगेट मेटल पर ज्यादा इलेक्ट्रॉन पहुंचेंगे। अगर यहां पर ज्यादा इलेक्ट्रॉन पहुंचेंगे तो ऑब्वियस बात है कि यहां से ज्यादा फोटोन निकलेंगे। अगर ज्यादा फोटोन निकलेंगे तो ऑब्वियस बात है कि आपकी जो एक्सरे है उसकी इंटेंसिटी ज्यादा होगी। क्या ज्यादा होगी? इंटेंसिटी। तो आप कह सकते हो कि मैंने फिलामेंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस इंक्रीज किया तो ऑफ के ऑफ कोर्स आपका जो फिलामेंट है वो ज़्यादा हीट लॉस करेगा, वो ज़्यादा हीट लॉस करेगा तो मेटल जो है, कैथोड वाला जो मेटल है वो उतने ही ज़्यादा इलेक्ट्रॉन जो होगा वो इजेक्ट करेगा। जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन इजेक्ट होंगे of course number of photons या फिर नंबर ऑफ एक्सरेज बढ़ेंगे। नंबर ऑफ एक्सरेज बढ़ेंगे तो ऑब्वियस बात है कि आपके एक्सरे की जो इंटेंसिटी है या फिर जो पावर है वो बढ़ेगी।
लेकिन अगर आपने accelerating voltage अगर चेंज नहीं किया है, it means that quality of X-ray वही रहेगी, लैम्डा सी जितना था उतना ही रहेगा। लैम्डा सी को चेंज करने के लिए, hard x-ray soft x-ray change करने के लिए हमें क्या चेंज करना पड़ता है, जो आपका accelerating voltage है वो चेंज करना पड़ता है। फिलामेंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस चेंज करने से तो सिर्फ इतना फर्क पड़ेगा कि हमारे जो मेटल प्लेट है उससे इलेक्ट्रॉन्स की संख्या को हम कम ज्यादा कर सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रॉन यहां पर कितनी एनर्जी से पहुंचता है उसकी जिम्मेदारी फिलामेंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस की नहीं है, वो जिम्मेदारी किसकी है, एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल डिफरेंस की। और एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल डिफरेंस जितना ज्यादा होगा, इलेक्ट्रॉन उतनी ज्यादा एनर्जी से टारगेट मेटल के पास पहुंचेगा। जितनी ज्यादा एनर्जी से इलेक्ट्रॉन टारगेट मेटल पे पहुंचेगा, टारगेट मेटल पे पहुंचने पर एनर्जी लॉस भी उतनी ही ज्यादा होगी। जितनी ज्यादा एनर्जी लॉस होगी, फोटोन की एनर्जी उतनी ही ज्यादा होगी, फोटोन की एनर्जी ज्यादा, लैम्डा कम, तो वो हार्ड x-ray होंगे, ज्यादा एनर्जेटिक फोटॉन्स होंगे। तो अगर आपको एक्सरे की क्वालिटी चेंज करनी है, अगर आपको एक्सरे की अगर क्वालिटी चेंज करनी है, अगर उसका आपको लैम्डा चेंज करना है या फिर लैम्डा सी चेंज करना है, हार्ड एक्सरे से soft x-ray बनाना है या फिर soft x-ray से अगर हार्ड x-ray बनाना है, तो आपको potential difference across accelerating potential difference जो है उसको चेंज करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप चाहो कि मैं बिना मैं बिना एक्सरे की क्वालिटी चेंज के एक्सरे की इंटेंसिटी बढ़ा दूं, लैम्डा सी जितना है उतना ही रहे, सिर्फ और सिर्फ किसी तरह से एक्सरे की इंटेंसिटी बढ़ा दूं, एक्सरे की इंटेंसिटी बढ़ा दूं, तो इसका मतलब मैं नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाना चाहता हूं, नंबर ऑफ फोटॉन्स बढ़ाना चाहता हूं तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बढ़ाने पड़ेंगे। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अगर बढ़ाने हैं तो यहां से नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स एक्स्ट्रा निकलने चाहिए। वो कैसे निकलेंगे? जब मेटल ज्यादा गर्म होगा। मेटल कैसे गर्म होगा? जब बेटा फिलामेंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस बढ़ाओगे। तो इंटेंसिटी को अगर तुम चेंज करना चाहो बिना क्वालिटी चेंज किए, तो आप कह सकते हो कि हम फिलामेंट के अक्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है उसको चेंज करके हम बड़े आराम से इंटेंसिटी को चेंज कर सकते हैं। अगर हम फिलामेंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस को बढ़ाएंगे तो इंटेंसिटी बढ़ जाएगी, फिलामेंट के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस को घटाएंगे तो इंटेंसिटी घट जाएगी। सिंपल। I hope बेटा ये वाली बात तो समझ में आई गई होगी। तो वी एफ का क्या रोल है और वी ए का क्या रोल है, I hope समझ में आ गया होगा। accelerating voltage इलेक्ट्रॉन्स को ज्यादा स्पीड से टक्कर करवाएगा, वी एफ जो है उसका काम सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रॉन्स को निकालना है। दोनों के अपने अपने पर्पस है। I hope it's okay. Cut off wavelength का फॉर्मूला आपको याद रखना है, बाकी किसी फॉर्मूले को याद रखने की जरूरत नहीं है। हालांकि Cutoff wavelength से ज्यादा जो लैम्डा है वो भी हम निकाल सकते हैं अगर सवाल में ये इंफॉर्मेशन दे रखी हो कि उस इलेक्ट्रॉन ने अपनी एनर्जी का कितना फ्रैक्शन, कितना परसेंटेज जो है वो एनर्जी लॉस के अंदर गंवाया है, सॉरी एनर्जी लॉस के थ्रू फोटोन में गंवाया है, तो उससे भी हम निकाल सकते हैं कभी दे रखा हो तो। I hope you get the point.